नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। Bihar के युवाओं ने vaccine लेने के मामले में UP MP को किया पीछे। स्वास्थ्य संविदा कर्मियों पर सरकार ने दिखाई सख्ती। Pappu Yadav को रिलीज करने को लेकर तेज हुई समर्थकों की मुहिम। राज्य में पहली से बारहवीं कक्षा के बच्चों के लिए शुरू हुई E-library. तो आइए अब जानते हैं खबरों को विस्तार से। राज्य में 18 से 44 की उम्र वालों का vaccination रहेगा जारी। राज्य में vaccine की कमी की आशंका से 18 से 44 की उम्र वालों को vaccine लगाने का काम फिलहाल प्रभावित नहीं होने वाला है, क्योंकि Bihar सरकार को vaccine के छह लाख चौदह हजार डोज और भी मिल गए हैं। इससे अब vaccination की रफ्तार में और भी तेजी आएगी। हालांकि आपको ये भी बता दें कि जनसंख्या के मुताबिक Bihar में अब भी vaccine की आपूर्ति कम ही है। अठारह से चौवालीस की उम्र वालों के vaccination का काम महज साढ़े तीन लाख vaccine के सहारे ही शुरू किया गया था, जिसमें कोविशील्ड vaccine के ही डोज थे, जिसके बाद से आशंकाएं थी कि vaccine की कमी ना हो जाए। मगर बुधवार को ही सरकार को सीरम इंस्टीट्यूट से पांच लाख कोविशील्ड व भारत बायोटेक से एक लाख चौदह हजार कोवैक्सीन प्राप्त हुए हैं, जिसके बाद से अब vaccination प्रक्रिया में तेजी लाने की बात कही गई है। स्वास्थ्य संविदा कर्मियों पर सरकार ने दिखाई सख्ती। Bihar राज्य स्वास्थ्य संविदा कर्मी संघ के द्वारा अपनी मांगों के साथ पूर्व में किए गए ऐलान के तहत बुधवार को ही सूबे के सभी संविदा स्वास्थ्य कर्मी होम आइसोलेशन पर चले गए हैं, जिसके बाद कोरोना महामारी की विकट परिस्थिति में लोगों के इलाज में काफी दिक्कतें आ रही हैं। वहीं अब सरकार ने इन कर्मियों के आइसोलेशन पर जाने पर सख्त रवैया अपनाने की बात कही है। इसके तहत राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने एक आदेश को जारी किया है, जिसके तहत महामारी के बीच में होम आइसोलेशन में जाने वाले स्वास्थ्य संविदा कर्मियों की सेवा को खत्म कर दिया जाएगा। इसके अलावा उनके खिलाफ एपिडेमिक एक्ट और आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत प्राथमिकी भी दर्ज की जाएगी। इसके लिए सभी जिलों के सिविल सर्जन, डीएम व एसपी को निर्देश जारी कर दिया गया है। कार्यपालक निदेशक के मुताबिक इन संविदा कर्मियों द्वारा अनाधिकृत रूप से होम आइसोलेशन पर जाने से लोगों को स्वास्थ्य सेवा मुहैया कराने में परेशानी आ रही है, तो वहीं vaccination अभियान पर भी इसका प्रभाव पड़ रहा है। ऐसे में यह सख्त कदम उठाया गया है। Shimla में काम कर रहे Bihari मजदूरों के लिए Nitish Kumar ने की पहल। Bihar के मधेपुरा जिले से Shimla काम करने गए आठ श्रमिकों की परेशानी का हल सीएम Nitish Kumar के द्वारा कर दिया गया और उनके अटके रुपये का भुगतान करा दिया गया है। दरअसल मधेपुरा निवासी बच्चन सिंह एवं अन्य श्रमिक ने हिमाचल प्रदेश के Shimla में रहने वाले एक व्यक्ति के बिल्डिंग में काम करने के बावजूद भी पैसे नहीं देने का आरोप लगाया था। इस बाबत श्रमिकों ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर मदद की गुहार लगाई थी, जिस पर मुख्यमंत्री के निर्देश पर Bihar भवन के अधिकारियों द्वारा त्वरित कार्रवाई की गई, जिसके बाद श्रमिकों को एक लाख बेरासी हजार नौ सौ पचास नगद रुपए का भुगतान Shimla की ग्राम पंचायत हिमरी के उप प्रधान के द्वारा कर दिया गया। Buxar में गंगा नदी में शव मिलने पर Lalu Yadav ने उठाए सवाल। Bihar के Buxar जिले के चौसा महादेवा घाट के पास गंगा नदी में पचास से ज्यादा शव मिलने की घटना पर सियासत गरमाई हुई है। इस घटना को लेकर सरकार और प्रशासन अब सवाल उठा रहे हैं। वहीं अब आरजेडी सुप्रीमो Lalu Yadav ने भी नीतीश सरकार पर निशाना साधा है। इस क्रम में लालू प्रसाद ने इस खबर से जुड़ी कई पेपर कटिंग के फोटो को ट्विटर पर पोस्ट किया है और लिखा है कि जीते जी दवा, ऑक्सीजन, बेड और इलाज नहीं दिया, मरने के बाद लकड़ी, दो गज कफन और जमीन भी नसीब नहीं हुआ, दुर्गति के लिए शवों को गंगा में फेंक दिया, कुत्ते लाशों को नोच रहे हैं, हिंदुओं को दफनाया जा रहा है, कहाँ ले जा रहे हैं देश और इंसानियत को। इस ट्वीट के बाद से राजनीति तेज हो गई है। आपको बता दें कि सोमवार को Buxar जिले के महादेव घाट पर चार दर्जन से अधिक लाशें एक किलोमीटर के दायरे पर बिखरी पड़ी मिली थी। वहीं संदेह जताया जा रहा है कि जिन लोगों की कोरोना काल में घर में ही मौत हो गई थी, उन्हें परिजनों द्वारा गंगा किनारे फेंक दिया होगा। अगले तीन दिनों तक मौसम सुहावना रहने से मिलेगी राहत। राज्य में प्री मानसून सीजन में इन दिनों आसमान में बादल छाए रहने और ठंडी हवा के बहने से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। वहीं मौसम विभाग ने अगले बहत्तर घंटों के लिए 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे के अनुमान से पुरवैया बहने की संभावना जताई है। इस दौरान कहीं हल्की और कहीं जगहों पर भारी बारिश होने का पूर्वानुमान जारी किया गया है। वहीं गरज के साथ ही ठनका भी गिर सकता है। आईएमडी के मुताबिक प्रदेश में अभी पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय रहने के साथ ही निम्न दाब का भी केंद्र बना हुआ है और चक्रवाती हवा की ट्रफ लाइन भी अभी गुजर रही है, जो कि अभी कम से कम तीन दिन और जारी रहेगी। इसलिए मौसम विभाग ने लगभग सभी जिलों को अलर्ट जारी करते हुए इस दौरान सावधानी बरतने की बात जारी की है। Bihar के युवाओं ने vaccine लेने के मामले में यूपी एमपी को किया पीछे। Bihar में देर आए दुरुस्त आए वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। जी हां, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Bihar के युवा वर्ग यानी कि 18 से 44 की उम्र वालों के vaccination अभियान में भले ही देरी हुई, मगर Bihar के युवा वर्ग ने vaccine लेने के मामले में देश के कई बड़े राज्यों को पीछे छोड़ दिया है। नौ मई से शुरू हुए युवा वर्ग के टीका अभियान के महज चार दिनों बाद ही अपना राज्य अपने पड़ोसी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल के साथ ही मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, झारखंड जैसे राज्यों से आगे निकल आया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बुधवार को राज्यों में 18 से 44 वर्ष के लोगों के टीकाकरण की रिपोर्ट जारी की। इसके अनुसार मंगलवार तक Bihar में कुल दो लाख अड़तीस हजार सात सौ उनसठ युवाओं का vaccination किया जा चुका है, जबकि इस लिस्ट में Bihar से ऊपर दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, महाराष्ट्र और हरियाणा के नाम शामिल है। जल संसाधन मंत्री ने Buxar मामले में जांच में सहयोग देने की कही बात। Buxar में गंगा नदी में मिले शव के मामले में केंद्रीय जल संसाधन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के ट्वीट के जवाब में अब Bihar के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने सरकार का पक्ष रखा है। इसके तहत उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को निश्चय ही देखना चाहिए कि गंगा में शव कहां से आए हैं और इस जांच में Bihar सरकार की ओर से हर तरह का सहयोग दिया जाएगा। इस क्रम में अपने तीन ट्वीट के माध्यम से Bihar के जल संसाधन मंत्री ने शवों के मिलने को लेकर यह ऐतराज दर्ज किया है। उन्होंने अपने अन्य ट्वीट में कहा कि Bihar में शव को नदी में प्रवाहित करने की कोई प्रथा नहीं है। शव को नदी में फेंका जाए तो वह पहले डूबता है और एक समय के बाद तैरते हुए दूर जाकर सतह पर आता है। ये शव भी दूर से आए हैं और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में चार से पांच दिन पहले के बताए गए हैं। राज्य में ठनका गिरने से 12 लोगों की गई जान। Bihar में बीते दिन बुधवार को कई जिलों में भारी बारिश के साथ ही वज्रपात ने भारी नुकसान पहुंचाया, जिससे सूबे में 12 लोगों की जान चली गई, जबकि दर्जन भर लोग घायल हो गए। वज्रपात में मुंगेर और भागलपुर के दो दो, जबकि बांका का एक व्यक्ति की जान जाने की खबर है। वहीं दूसरी ओर भोजपुर में तीन लोगों की जान गई है, जिसमें दो ही एक ही गाँव के निवासी बताए गए हैं, जबकि रोहतास के गनौरी बिघा गाँव में किसान की जान चली गई, जबकि करगहर में दो दुधारू मवेशी भी इसकी चपेट में आ गए।
नालंदा में भी एक व्यक्ति, समस्तीपुर में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि छह लोग झुलसकर जख्मी हो गए। इसके अलावा भारी बारिश के कारण उत्तर Bihar में आधा दर्जन से अधिक फीडर की बिजली दिन भर बाधित रही। बाढ़ NTPC के इंजीनियरों ने सरकार से की vaccine की मांग। सूबे में वैक्सीनेशन का काम जारी है। इस बीच बाढ़ में स्थित NTPC ने vaccine लगवाने के लिए Bihar के मुख्य सचिव और स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव को एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने बाढ़ बिजली घर कैंपस में ही एक वैक्सीनेशन सेंटर बनाकर वहां काम कर रहे सभी इंजीनियरों, अधिकारियों और कर्मचारियों को टीका देने की मांग की है। हालांकि आपको बताते चले कि NTPC की तरफ से यह पत्र सरकार को चार और पाँच मई के दौरान भेजा गया था, मगर अभी तक उन्हें केवल आश्वासन मिला है। वहीं NTPC बाढ़ के कई कर्मचारी पहले से ही कोरोना संक्रमित है, जिसके लिए कैंपस में ही एक कोविड सेंटर अस्पताल NTPC के द्वारा तैयार किया गया है। ऐसे में वहां के कर्मियों के स्वास्थ्य हित के लिए व बिजली उत्पादन के काम को सुचारू रूप से जारी रखने के लिए NTPC जल्द ही अपने कर्मियों का टीकाकरण करवाना चाहती है। Pappu Yadav को रिलीज करने को लेकर तेज हुई समर्थकों की मुहिम। जा प्रमुख Pappu Yadav की गिरफ्तारी के बाद से ही उनके समर्थकों के बीच उन्हें रिहा करने को लेकर कई प्रयास किए जा रहे हैं। कई लोग सोशल मीडिया पर अभियान के जरिए उन्हें रिलीज कराने की मांग कर रहे हैं, तो वहीं अब पटना के एक सैंड आर्टिस्ट ने अनोखे ढंग से उनकी रिहाई की मांग रखी है। आर्टिस्ट रुपेश ने बालू पर उनकी विशाल आकृति बनाई है और उस पर रिलीज Pappu Yadav लिखकर उनकी रिहाई की मांग की। उन्होंने इस घटना को न्यायोचित बताया। आपको बताते चले कि Bihar में एम्बुलेंस विवाद के बाद Pappu Yadav पर बत्तीस साल पुराने एक वारंट को लेकर पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। सुपौल में जल्द ऑक्सीजन प्लांट लगाने को लेकर मंत्री ने दिया भरोसा। Bihar के सुपौल जिले सहित चार अन्य जिलों के सदर अस्पतालों में बिल गेट्स के फाउंडेशन बीएमजीएफ के सहयोग से ऑक्सीजन प्लांट लगाया जाना है। इसको लेकर सरकार के वन, पर्यावरण व जल संरक्षण मंत्री नीरज सिंह बबलू ने जल्द ही यह प्लांट लगाने का भरोसा दिया है। इसके अलावा उन्होंने अपने विधानसभा क्षेत्र सुपौल जिले के छातापुर व बसंतपुर पीएचसी में एम्बुलेंस की कमी को देखते हुए तत्काल प्रभाव से एम्बुलेंस भी मुहैया कराया। वहीं अपने विधायक कोष से जिले के वीरपुर अनुमंडल अस्पताल में भी ऑक्सीजन प्लांट की स्वीकृति दी है, जिसका काम जारी है। इसके साथ ही मंत्री नीरज बबलू ने जिले में कहीं भी एम्बुलेंस या ऑक्सीजन की कमी नहीं होने देने का भरोसा जताया है। सुपौल सदर अस्पताल में 1000 एलपीएम की क्षमता वाले ऑक्सीजन प्लांट को जल्द लगाने को लेकर वे स्वास्थ्य मंत्री से लगातार संपर्क में है। आपको बताते चले कि बीएमजीएफ के सहयोग से ये ऑक्सीजन प्लांट सुपौल जिले के अलावा सारण, जमुई, Buxar और शिवहर जिले के सदर अस्पतालों में लगाया जाना है। राज्य में पहली से बारहवीं कक्षा के बच्चों के लिए शुरू हुई E-library. Bihar में अब पहली से बारहवीं के बच्चे कोरोना काल में जरूरत की किताब नहीं खरीद पा रहे हैं तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि शिक्षा विभाग ने विद्यार्थियों के लिए E-library की सुविधा शुरू की है। इसका ऐलान करते हुए शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि E-library की सुविधा वेब पोर्टल और ऐप दोनों के जरिए छात्र छात्राओं को मिलेंगी। इससे Lockdown में घर से पढ़ाई कर रहे विद्यार्थियों को काफी सहूलियत होगी और पढ़ने के लिए अधिक मटेरियल मिलने के साथ ही किताबों को खरीदने पर होने वाला खर्च भी बचेगा। E-library का लाभ B E P C L O T S dot Bihar dot G O V T dot in के जरिए मिलेगा। इसके अलावा ई लॉट्स ऐप के जरिए भी E-library से किताबों के साथ ही ऑडियो वीडियो पाठ्य सामग्री भी मिलेगी।
Sunil Gavaskar ने ऋषभ पंत को बताया भविष्य का कैप्टन। पूर्व भारतीय कप्तान Sunil Gavaskar ने युवा विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को लेकर बड़ा बयान दिया है। Sunil Gavaskar ने ऋषभ पंत को लेकर कहा कि इसमें कोई हैरानी वाली बात नहीं है कि आने वाले समय में ऋषभ पंत भारत के टॉप कप्तानों में से एक हो सकते हैं। पंत सीखने में काफी चतुर है और उनमें उन्हें चिंगारी नजर आती है जो आगे चलकर एक दहकती आग बन सकती है। आपको बताते चलें कि हाल ही में डब्ल्यूटीसी फिनाले और इंग्लैंड सीरीज के लिए भी पंत को उप कप्तान बनाया गया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत को ऐतिहासिक सीरीज जीत दिलाने के बाद ऋषभ पंत ने इंग्लैंड के खिलाफ तीनों ही फॉर्मेट्स में कमाल का प्रदर्शन किया था। देश भर में 24 घंटे में आए साढ़े तीन लाख से ज्यादा कोरोना के मामले। देश भर में औसतन रोज साढ़े तीन लाख से ज्यादा कोरोना केस दर्ज किए जा रहे हैं। वहीं बीमारी से जान खोने वालों की संख्या में वृद्धि हो रही है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना के तीन लाख बासठ हजार सात सौ सत्ताईस नए मामले की पुष्टि हुई है। वहीं इस दौरान कुल चार हजार एक सौ बीस मरीजों की जांच ली गई है। वहीं तीन लाख बावन हजार एक सौ इक्यासी लोग इस दौरान संक्रमण से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद देश भर में कुल एक्टिव केसों की संख्या सैंतीस लाख दस हजार पाँच सौ पच्चीस हो गई है। वहीं अगर हम बात अपने Bihar की करें तो Bihar में बीते दिन के बीते 24 घंटे में नौ हजार आठ सौ तिरसठ नए कोरोना केस आए हैं। वहीं इस दौरान कुल बारह हजार दो सौ पैंसठ लोग ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद Bihar में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या निन्यानवे हजार छह सौ तेईस हो गई है। वहीं वहीं अच्छी खबर यह भी है कि Bihar में मामले में कमी आ रही है और रिकवरी रेट भी बढ़े हैं, जो कि बढ़कर तिरासी दशमलव चार तीन फीसदी हो चुका है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार Bihar में Lockdown की अवधि को कुछ और दिनों के लिए बढ़ा देना चाहिए या नहीं। आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहे Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।